पाकिस्तान में तेज तर इंसाफ की फराहमी के वादे तो बहुत किये जाते हैं लेकिन इस हवाले से अमली इगदमाद बहुत कम ही देखने को मिलते हैं यही वज़ा है कि अक्सर केसिस के फैसले कई कई साल बाद आते हैं जिसके बाद अपीलों का एक तवील सिलसिला भी बढ़ें इस मौामले को समझने के लिए कुछ मिसालें आपके गोश गुजार कर देते हैं जिस से آپको अदालती निजाम को समझने में आसानी हो जाएगी पाकिस्तान में इनसाफ की फ्राहमी में ताखीर की बहुत सी मिसाले मौजूद हैं बाज केसिस तो इतने तवील चले के उन्हें खबरों में खूब जगा मिली कुछ अर्सा पहले एक खांदान की आबाई जमीन का मुकदमा इतना तवील चला कि इसका फैसला होने में सो साल से जायद लग गए ये केस तकसी में हिंस से भी पहले का था जिस दिन इस केस को सो साल पूरे हुए तो उस दिन मुकदमा लड़ने वाले फ्रीकेन ने सुप्रीम कोट के आहाते में केक काटा एक खातून की जूटे लजाम से बरी होने में पूरी जवानी गुजर गई और जब वो वापिस अपने घर पहुँची तो उसके वालदین फोथ हो चुके थे कुछ लोगों को सुप्रीम कोट ने बरी किया लेकिन उन्हें कई साल पहले ही फांसी पर लटकाया जा चुका था लाहोर के एक पान फ्रोश को 2013 में एहतराम रमजान और्डिनस की खिलाफ वर्जी पर पांच दिन के लिए जेल भीजा गया लेकिन उसको रहा होने में छे साल लग गए पाकिस्तान में सुस्त निजाम इनसाफ की बेशुमार ऐसी मिसाले मौजूद हैं जिन को बियान करना शुरू कर दिया जाए तो एक उमर गुजर जाए नाजरीन एकराम कुछ कोमी और बेनलकवामी अखबारात के मताबिक जनवरी ता एप्रिल दो हजार उन्निस तक मुलक भर में जेरे लत्वा मुकदमों की तादाद 18 से 19 लाग थी सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मताबिक तमाम अदालतों ने मुकदमात निम्टाने के लिए काफी तेजी से काम किया हम फर्ज कर लेते हैं कि गुजशता आठ महीनों में 4 लाग मुकदमात का फैसला हो गया अगर सिर्फ सरकारी तातिलात को निकाल लें तो ये 2000 मुकदमे रोजाना की ओस्त बनती है अब आते हैं बकाया 15 लाग जेरे लत्वा मुकदमात पर फिर कुछ बातें फर्ज कर लेते हैं फर्ज करें कि इन 15 लाग मुकदमात में से रोजाना एक लाग की तारीख परती है हर मुकदमे की समात के लिए सिर्फ दो ही लोग अदालत आते हैं हर फर्द का खर्च सिर्फ 500 रुपे हो तो ये 10 करोड रुपे रोजाना बनता है अगर महीने के 25 दिन शुमार करें तो अड़हाई अरब महाना साल की चुटियां हटा कर सिर्फ 2500 दिन शुमार करें तो 6 खरब 25 अरब रुपे बनते हैं ये सिर्फ वो इखराजात हैं जो केस लड़ने वाले फरीकें यानी मुदई और मुदा आलिया की जेब से सिर्फ खाने की मद में खर्च हुए हैं दूसरा ये के अदालतों पर हकूमत के रोजवारा खराजात जिन में सिर्फ तन्खाहों, बिल और मेंटनिस ही शामिल करें तो कई गुना ज़्यादा खराजात बन जाएंगे इन खराजात में वकीलों की भारी फीसें शामिल नहीं हैं मिसाल के तोर पर एक आदमी पंजाब के किसी दूर दराज शहर से अपने 5 लाग रुपे मालियत के प्लाट के केस के सिल्सले में लाहूर आता है पहले तो उसके एक टूर का किराया ही हजारों रुपे बन जाएगा फिर वकीलों की फीसों का बोज उसका भुरकस निकाल देगा उसकी रहाइश और खाने का खर्चा उससे अलग है अगर इसके 5 लाग रुपे के प्लाट का फैसला 10 से 15 साल में होता है तो वो बिचारा इस केस पर ही अपने प्लाट से ज्यादा पैसे खर्च कर चुका होता है मौतरम नाजरीन पाकिस्तान में इनसाफ में ताखीर में सबसे बड़ा मसला जजिस की कमी भी है अगर पाकिस्तान के सबसे बड़े सुबे पंजाब की बात की जाए तो इसकी लाहोर हाई कोट में जजज साहिबान की 60 असामिया हैं जिन में से 15 खाली पड़ी हैं और सिर्फ 45 निशिस्तों पर मौजूद मौजिस जजज साहिबान मौलक के सबसे बड़े सुबे के लोगों को इनसाफ फराहम कर रहे हैं ये 45 जजज साहिबान ना सिर्फ लाहोर में बैठते हैं बलके सुबे में मौजूद दिगर बेंचों जैसे मुलतान, भावलपुर और रावलपिंडी वगएरा में भी केसे सुनने के लिए जाते हैं अगर जेली अदालतों की बात की जाए तो यहां भी सुर्टेहाल मुक्तलिफ नहीं है पंजाब के 36 इजला में 36 डिस्ट्रिक एंड सेशन अदालते हैं मजबूई तोर पर 37 जिलाई अदालतों के जजसाहिबान की तादाद 619 है पंजाब में सीनियर सिवल जजिस की तादाद 110 और सिवल जजिस की तादाद 1027 है यानि पंजाब में 1137 सिवल जजिस खिदमात सरंजाम दे रहे हैं दूसरी जानिब 2017 की मर्दम शुमारी के मताबिक पंजाब की आबादी 11 करोर से जाइद है अगर इन अदादों शुमार की ओस निकाली जाए तो पंजाब के तकरीबन 25 लाग लोगों के लिए हाई कोर्ट के एक जजज सहब ताइनात है ये तादाद कई मुमालिकी मजमूई आबादी से भी जादा बनती है अगर जेली अदालतों की ओस निकाली जाए तो यहां 63,000 लोगों के लिए जेली अदालतों का एक जजज मुखतस है अबादी और जजजस का तनासुप केसिस के फैसलों में कई कई साल की ताखीर की एक बड़ी वज़ा है इस बात का इजहार ख्याल हाल ही में रिटाइड होने वाले चीफ जेस्टिस आसिफ सईथ खोसा भी मतादित बार कर चुके हैं पंजाब के किसी दूर दराज इलाके से हजारों रुपे का किराया खर्च करके आने वाला एक साइल लाहोर पहुंचकर ये देखे के बुकला ने हरताल की हुई है उसका अंदाजा इस गरीब मजदूर आदमी से बेहतर कोई नहीं कर सकता जो कई कई सालों से केसिस भुगत रहा है नाजरीन एकराम पाकिस्तान में और भी बहुत से ऐसे महरिकात हैं जो इनसाफ की फराहमी में ताखीर का बाइस बनते हैं लंबी तारीख और मुकदमात का बरवक्त फैसला ना होने से मुतासरीन की नफसियात पर जो असरात परते हैं वो इसकी जाती खांदानी, समाजी और पेशावराना जिंदगी को बुरी तरहां मुतासर करते हैं हकूमत को इस हवाले से फोरीक दमात उठाने चाहिए जिस तरहां सुप्रीम कोट ने तेज दरीन फैसलों के लिए मॉडल कोर्स काइम की हैं इसी तरहां हर शहर में इनका क्याम यकीनी बनाया जाना चाहिए या फिर बाकी अदालतों में जजिस की तादाद बढ़ा कर मुकदमात का बोज़ कम किया जाए ताके रोटी चुरा कर खाने वाले भूके आदमी को हाथ कटने से बचाया जा सके और पांच दिन के सजा पाने वाले पान फ्रोश को छे साल तक रहाई का इंतजार ना करना पड़े मजीद इस तरह की वीडियोज हासल करने के लिए आप हमारा पेज डेली पाकिस्तान भी लाइक कीजिए अपने मेजमान यासर शामी को इजाज़त दीजिए अलाहाफेज अलाहाफेज